Hello friends, cook tour channel में आपका स्वागत है और आज मैं आपके लिए बनाऊंगी mexican sandwich. तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे 200 ग्राम राजमा या बीन और इसको हम ओवरनाइट भिगो लेंगे। अब हम इसको कुकर में डालकर और इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और इसमें हम तीन चार सीटी लगा लेंगे। ये देखिए, अब हमारे राजमा उबल चुके हैं। अब हम इसको एक स्टैनर में निकाल लेंगे ताकि इसमें से एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल निकल जाए। और इसके साथ ही हमने गैस पर एक भिगोना चढ़ा दिया है, इसमें हमने पानी डाल दिया है और अब हम इसमें चार टमाटर डालेंगे और टमाटरों को तेज़ आंच पर ही हम पकाएंगे। ये देखिए, अब टमाटरों को उबलते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और धीरे-धीरे टमाटरों ने स्किन छोड़ दी है। अब हम इनको चेक करेंगे कि ये अच्छी तरह गल गए हैं कि नहीं। अब हम इसको चेक करते हैं। ये देखिए, हमारे टमाटरों की स्किन बिल्कुल उतर चुकी है। अब गैस को बंद कर देंगे और एक स्टेनर में हम सभी टमाटरों को डाल लेंगे गर्मा-गर्म। टमाटर को गर्म ही डाल दें ताकि ये अच्छी तरह मैश हो जाएं। और इसको हम कलछी से अच्छी तरह मैश कर लेंगे। ताकि इसकी प्यूरी अच्छी तरह निकल जाए और ये छिलके और बीज ऊपर रह जाएं। इसको दबा दबा के अच्छी तरह से इसके रस निकाल लें। ये देखिए, छिलके और बीज ऊपर रह गए हैं, इसको हम फेंक देंगे। और ये हमें कितनी बढ़िया टमाटर प्यूरी बनकर तैयार है। ये हमने गैस पर नॉन स्टिक फ्राई पैन रख दिया है और इसमें हमने एक चम्मच मक्खन का डाला है। इसको मीडियम आंच पे रखें, नहीं तो हमारा मक्खन जल जाएगा। अब हम इसमें आधी चम्मच देगी मिर्च डालेंगे और इसको मक्खन के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे।
और इसके साथ ही हमने जो टमाटर प्यूरी तैयार की है, उसको मिक्स कर देंगे। और इसको स्पाइसी बनाने के लिए हम एक चम्मच शेजवान चटनी डालेंगे। साथ में ही एक चम्मच चीनी डालेंगे और नमक टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा डाल दे सकते हैं। और सब चीज़ों को हम अच्छी तरह प्यूरी में मिक्स कर लेंगे। और गैस को हम तेज़ ही रखेंगे ताकि इसमें जल्दी से उबाल आ जाए। ये देखिए, अब हमारी टमाटर प्यूरी को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। और ये जो हमने राजमा उबाले थे उनको हम इसमें मिक्स कर देंगे। और गैस को आप तेज़ ही रखें ताकि ये जल्दी से पक जाएँ। ये देख, देखिए राजमा को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और ये धीरे धीरे थिक होने लगा है। ये देखिए अब ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है, हमें ऐसा ही चाहिए बिल्कुल। और ये हमने उबले हुए एक कटोरी कॉर्न लिए हैं, इनको भी हम राजमा के साथ अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। ये हमने एक चम्मच मैक्सिकन हर्ब्स लिए हैं और साथ ही हमने आधी चम्मच लाल मिर्च ली है, क्योंकि मैक्सिकन डिश थोड़ी स्पाइसी होती है, इसलिए आप इसमें मिर्च थोड़ी तेज़ ही रखें। अब ये हमारी बनकर तैयार है राजमा की प्यूरी। अब हम इसको ठंडा कर लेंगे। ये अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे और इसको अच्छी तरह ठंडा कर लेंगे। ये हमने sandwich स्प्रेड लिया है और ये हमने चार पांच ब्रेड ली है, इसको हमने तिकोन टुकड़ों में काट लिया है। सबसे पहले हम इस पर चीज़ स्प्रेड लगाएंगे। इसको नाइफ़ से अच्छी तरह दोनों ब्रेड पर लगा लें चीज़ स्प्रेड को।
ये देखिए, अब हमने लगा ली है चीज़ स्प्रेड और इसके साथ ही हमने जो राजमा और कॉर्न की प्यूरी बनाई है, इसको हम लगाएँगे। ये देखिए, अब हमने इसमें मैक्सिकन प्यूरी लगा दी है और ये हमने इटालियन सीजनिंग ली है, इसको हम ऊपर से स्प्रेड करेंगे। आप दोनों पीस पर अच्छी तरह स्प्रेड कर लें। और ये ऊपर से हम एक सिंपल ब्रेड रखेंगे दोनों के ऊपर। और ये हमने ये हमने sandwich मेकर लिया है, इसको हम मक्खन से ग्रीस करेंगे दोनों साइड से। और जो हमने sandwich तैयार किए हैं, इसमें हम दोनों पीस रख देंगे। अब हम इसको बंद करके पाँच मिनट के लिए रखेंगे। ये देखिए, अब हमारी sandwich बनकर तैयार है। चलिए अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करते हैं। ये देखिए, अब हमारी mexican sandwich बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.